नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ आनंद और आपका स्वागत है CG goat farming में। अगर आप हमारे चैनल में नए हों तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर दबाइए। इससे होगा ये कि जब भी वीडियो पोस्ट होगी, आपको इसका नोटिफिकेशन पहले मिलेगा। हमारे चैनल में आपको बकरी पालन से संबंधित छोटी छोटी जानकारियाँ मिलती रहेगी।
आज का हमारा टॉपिक है नवजात बकरी के बच्चे की देखभाल। अगर आप बकरी पालन का व्यवसाय कर रहे हैं, तब बकरी पालन के छोटे बच्चे की देखभाल जन्म से ही करना अति आवश्यक है, क्योंकि इन बच्चों से ही आपके फार्म की आमदनी होगी, वह आप सफल व्यवसायी बन पाएंगे। यह नवजात बच्चे ही बड़े होकर अच्छी मां या अच्छे प्रजनन योग्य बकरे बनेंगे और इन्हीं बकरों व बकरियों को बेचकर आप अपने अपने परिवार के व अपने बकरी पालन व्यवसाय की आवश्यकताओं की पूर्ति कर पाएंगे। बकरियों से अच्छे बच्चे प्राप्त करने के लिए आपको बकरी की देखभाल तभी से करनी होगी जब बकरी गाभन होती है। गाभन बकरी की देखभाल यह वीडियो हमारे चैनल में डला हुआ है, आप एक बार उसे भी ज़रूर देखिए। अब समझते हैं नवजात बच्चे की देखभाल स्टेप बाय स्टेप। जब बकरी के बच्चे का जन्म होता है तब आपको बच्चे की नाल को बांधना होता है। फिर नई ब्लेड या कैंची से नाल काटकर जो शरीर से जुड़ी हुई नाल है उस नाल को एक कप टिंचर आयोडीन में डुबो दें। नाल को टिंचर आयोडीन में तीन से चार दिन तक आप हर दिन डुबाएं, इससे संक्रमण का खतरा नहीं रहेगा। दूसरा, नवजात बच्चों के मुंह व नाक के पतले आवरण को एक स्वच्छ कपड़े से साफ कर लेना चाहिए। तीसरा, बकरी के पूंछ के नीचे के भाग को व थन को लाल दवा के एम एन ओ फोर से साफ कर लेना चाहिए। बच्चों के जन्म होने के बाद 30 मिनट के अंदर ही उसे माँ का पहला दूध, जिसे चीक, खीस, पेऊस या इंग्लिश में कोलोस्ट्रम कहते हैं, पिलाना चाहिए। इसमें रोगों से लड़ने की क्षमता बहुत होती है। बकरी के बच्चों को तीन चार दिन बाद बकरी से अलग कर देना चाहिए। सिर्फ दूध पिलाते समय ही बकरियों के पास बच्चों को लाना चाहिए। अगर आपकी बकरी ज़्यादा दूध देने वाली है तो पहले कुछ दूध निकाल लीजिए, उसके बाद बच्चों को पीने दीजिए। इससे होगा यह कि बच्चे एक साथ ज़्यादा दूध नहीं पिएंगे, वह उनके पेट की गड़बड़ी व अपच जैसी समस्या पैदा नहीं होगी। नवजात बच्चे के जन्म लेते ही उसके खुर के आगे का पीला हिस्सा या कोमल नाखून अपने हाथों से थोड़ा कुतर कुतर के निकाल देना चाहिए। इससे बच्चों में आगे चल के परेशानी होती है अगर नहीं निकाला जाए तो।
नवजात बच्चों का वज़न ले लेना चाहिए। इससे होगा ये कि जब आप आगे दोबारा पंद्रह बीस दिन बाद वज़न लेंगे, तब आपको समझ में आएगा कि बकरे की ग्रोथ कितनी हो रही है। नवजात बच्चों को ऐसी जगह रखें जहाँ तापमान का संतुलन बना रहे। ध्यान रहे दोस्तों, एकदम से तापमान का उतार चढ़ाव बकरी के नए बच्चों के लिए ख़तरनाक हो सकता है। अगर ठंड के समय आपकी बकरियों ने बच्चा दी है तो बच्चों को बॉक्स बनाकर उन्हें गर्मी प्रदान करें। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट में हमें बताइए कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक में चाहिए। धन्यवाद।